नमस्कार, आप देख रहे हैं silk TV और मैं हूं आपके साथ विजेता घोष। आज हम मंगलम मल्टीस्पेशलिटी हॉस्पिटल में हैं और यहां पर मेरे साथ बैठे हुए हैं मंगलम के डायरेक्टर, मंगलम हॉस्पिटल के डायरेक्टर डॉ महेश कुमार। आइए हम उनसे बात करते हैं और उनसे जानते हैं इस हॉस्पिटल के बारे में। Hello sir.
नमस्कार नमस्कार।
सर, सबसे पहले आप ये बताइए कि मंगलम हॉस्पिटल खोलने का आपके मन में कैसे आया?
इस जगह में भागलपुर में हमने 97 में ज्वाइन किया था मेडिकल कॉलेज को as a resident in anaesthesia. उसके उस समय इस पूरे शहर में किसी भी क्रिटिकल केयर से ग्रसित मरीज के इलाज की सुविधा नहीं थी। मैं सोच रहा था कि इसको कैसे हम प्रोवाइड कराएं और उसी के कड़ी में इस हॉस्पिटल की स्थापना की गई है, जहां जो भी पॉसिबल है इस जगह में अच्छे से अच्छे सुविधा को हम लोग मरीज को दे सकें और उनके कॉस्ट को भी कम कर सकें।
तो सर आ, थोड़ी डिटेल में बताइए कि मंगलम हॉस्पिटल में क्या-क्या सुविधाएं हैं।
इस अस्पताल में सर्जरी, सर्जरी में neuro surgery, general surgery, laparoscopic surgery, all types of gynae surgery और अगले पाँच तारीख को हमारे यहाँ एक ऑन्को सर्जन ज्वाइन करने जा रहे हैं। रेनाउंड ऑन्को सर्जन है कलकत्ता के, उस हॉस्पिटल को ज्वाइन करेंगे तो कैंसर से पीड़ित जो भी मरीज होंगे उन मरीजों का हम लोग शायद सर्जरी की सुविधा दे पाएंगे। इस हॉस्पिटल में हमारे यहाँ सर्जरी के अलावा न्यूरो सर्जरी की भी व्यवस्था है। ऑर्थोपेडिक्स में अभी हमने टोटल नी रिप्लेसमेंट कराया था। डॉक्टर हमारे यहाँ एक प्रसिद्ध चिकित्सक हैं डॉक्टर कन्हैया लाल, उन्होंने टोटल नी रिप्लेसमेंट किया था। इसके अलावे जो भी शहर में क्रिटिकली इल पेशेंट होता है, जिनको सर्जरी की आवश्यकता होती है, हमारे यहाँ भर्ती होते हैं और आके सर्जन अपनी सर्जरी करते हैं। इसके अलावा हमारे यहाँ आईसीयू है, पीडिएटिक्स का भी आठ बेड का निकू है, पीकू है तीन बेड का, हेमोडायलिसिस की सुविधा है, एक एकदम मॉडर्न लेबोरेटरी है, एक्सरे है, अल्ट्रासाउंड है, इको है, टोटल कार्डियक लैब है।
तो सर ये बताइए कि यहाँ पर मल्टीस्पेशलिटी हॉस्पिटल है, प्राइवेट है, तो लोगों के मन में कुछ ऐसा रहता है कि प्राइवेट हॉस्पिटल में जाएंगे तो बहुत से खर्च होंगे, तो इससे इस ये जो बात मन में रहते हैं लोगों की, तो काफ़ी लोग यहाँ आने से कतराते हैं कि काफ़ी खर्च होगा तो क्यों ना हम सरकारी अस्पताल में ही जाएं। तो गरीबों के लिए, उन लोगों के लिए क्या है सुविधाएं हैं यहाँ पर?
हम लोगों ने हॉस्पिटल के चार्ज को इस तरह निर्धारित किया है कि इसमें बहुत परेशानी नहीं हो। इसके अलावा भी बहुत सारे गरीब मरीज होते हैं जो पैसे, जिनके पास पैसों की कमी होती है, रिजनेबली हम लोग उनके बिल को उस तरह कर देते हैं। जैसे कभी-कभी हमारे पास गरीब पेशेंट्स होते हैं जिनको आईसीयू की सुविधा की ज़रूरत हो और आईसीयू की सुविधा के लायक उनके पास पैसे नहीं हैं, तो हम उनको जनरल वार्ड के रेट पे आईसीयू में डाल के और उनका इलाज करते हैं। बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं हमारे पास। ज़्यादा गरीब तबकों के लोग आते हैं जो अति गंभीर हैं, बाहर नहीं जा सकते हैं, तो उनके लिए हमने ये व्यवस्था की है। और इसमें हमारे जितने यहाँ के कर्मी हैं, काम करने वाले सारे लोग हैं, उतनी है ही प्रेम से उनकी सेवा करते हैं और लोगों का इलाज होता है।
जी सर, तो मेरा आखिरी सवाल आपसे ये होगा कि भागलपुर में जैसे 10 सेंटर दिए गए थे कोविड वैक्सीनेशन की, तो उसमें से मंगलम हॉस्पिटल भी एक सेंटर रहा है, तो कितने लोगों ने अभी तक वैक्सीनेशन ली है यहाँ पर?
यहाँ करीब करीब 96 लोगों का रजिस्ट्रेशन हुआ था कोविड वैक्सीनेशंस के लिए, जो स्वास्थ्यकर्मी हैं, उसमें करीब मोर देन 80 लोगों ने अपना वैक्सीनेशन कराया है। इस अस्पताल के अगल बगल में जो भी छोटे छोटे क्लिनिक्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, चाहे डॉक्टर्स हैं, उनको हमने आग्रह करके बुलाया और उन सबों को वैक्सीनेट कराया है।
सर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे से बातचीत करने के लिए। Thank you.
Thank you madam, thank you.
तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर महेश कुमार। आज के इस एपिसोड में इतना ही, तब तक देखते रहिए SILK TV.